अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी Fruit Cream Dessert की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है और बहुत जल्दी बन जाती है। छोटे बड़े सभी इसको बहुत शौक़ से खाते हैं। तो चलें ये मज़ेदार सी डेज़र्ट बनाना शुरू करते हैं। मज़ेदार सा Fruit Cream Dessert बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन रखा है चूल्हे पे। इसके अंदर हम हाफ़ के जी मिल्क ऐड करेंगे। यहाँ मैं पैकेट का फुल क्रीम मिल्क यूज़ कर रही हूँ।
फ्लेम हाई करेंगे और दूध में बॉयल आने देंगे। देखिए दूध में अच्छे से बॉयल आना शुरू हो गया। अब हम इसके अंदर one third cup condense milk add करेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप चीनी ऐड कर दीजिएगा। इसको ऐड कर देंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। आँच मैंने हल्की कर दी है।
अब यहाँ मैंने वन फोर्थ कप मिल्क लिया है और टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसकी जगह कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। दूध में कॉर्नफ्लोर को ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। एक मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको साइड पे रख देंगे। अब यहाँ दूध में कंडेंस मिल्क अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसके अंदर जो हमने दूध और कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर बनाकर रखा था इसको ऐड कर देंगे। थोड़ा थोड़ा सा ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम मैंने मीडियम रखी हुई है। ये देखिए मैंने सारा ऐड कर दिया है और ये थिक होना शुरू हो गया है। चमचा चलाते रहेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। सात से आठ मिनट हम इसको पकाएंगे। ये देखें ये थिक हो गया है। बस हमें इसको इतना ही थिक रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। अब हम फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ कस्टर्ड भी हमारा ठंडा हो गया है। इसको मैंने एक बाउल में निकाल कर रख लिया था। अब हम इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम इसके अंदर क्रीम ऐड करेंगे। यहाँ मैंने पैकेट की क्रीम ली है, ऑलपर्स की क्रीम यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड की यूज़ कर लीजिएगा। पूरा पैकेट हम इसके अंदर ऐड करेंगे। इससे बहुत क्रीमी सा टेक्सचर आता है इसके अंदर। सारी क्रीम मैंने ऐड कर दी है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। क्रीम को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर कुछ फ्रूट्स ऐड करेंगे। यहाँ मैं एप्पल ऐड कर रही हूँ, यहाँ मैं छिलकों समेत एप्पल ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो छिलका रिमूव कर दीजिएगा।
दो बनाना ऐड करेंगे जिनको मैंने चॉप कर लिया है। आप इसमें अपनी पसंद के फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। एक छोटा पैकेट मैंने कॉकटेल का लिया था, उसको ऐड कर रही हूँ। किशमिश ऐड करेंगे। थोड़े से बादाम ऐड करेंगे जिनको मैंने मोटा मोटा सा चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसके अंदर अखरोट, काजू और पिस्ते भी ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर मैं दो तरह की जेली यूज़ कर रही हूँ, ग्रीन एंड रेड। आप अपनी पसंद की जेली ऐड कर लीजिएगा। हाफ़ ऐड कर लेंगे और हाफ़ बचा के रख लेंगे। इसी तरह रेड भी हाफ़ ऐड करेंगे और हाफ़ हम गार्निशिंग के लिए बचा कर रख लेंगे। सारी चीज़ों को इसमें ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये डेज़र्ट बनकर तैयार होता है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा।
सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। चलें अब इसको सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। कर देंगे सारा कस्टर्ड।
अब हम इसको गार्निश करेंगे जेली से। सबसे पहले हम इसके ऊपर रेड जेली लगाएंगे, थोड़ी सी ग्रीन जेली लगाएंगे, थोड़े से बादाम ऐड करेंगे ऊपर से, किशमिश ऐड कर देंगे और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सी Fruit Cream Dessert बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही मज़ेदार बनती है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगे लाइक करें, फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करें और मुझे दीजिए नेक्स्ट वीडियो तक की इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।